देखिए, जो सूर्य भगवान हैं वो प्रथम एकमात्र ऐसे भगवान हैं जिनको हम इन नंगी आँखों से देख सकते हैं। और जो उसका हमारे जीवन में प्रभाव है, चाहे हमारा यश है, कीर्ति है, वो तो आदमी देखता ही है, लेकिन हमारे जो शरीर है, शरीर में भी उसका बड़ा ज़बरदस्त प्रभाव पड़ता है, क्योंकि सूर्य आत्मकारक ग्रह कहा गया है। और यदि जैसे आप देखते होंगे सूर्य को सूर्य की रोशनी प्रकृति में नहीं मिल पाती है या कुछ दिनों के लिए ठंड ज़्यादा बढ़ जाती है तो जनमानस परेशान हो जाता है। तो ठीक उसी प्रकार सूर्य साधना से हम प्रत्यक्ष रूप से सूर्य नारायण की कृपा प्राप्त करते हैं। और जैसे जैसे हम लोग सूर्य नारायण की कृपा प्राप्त करने के लिए हमारे हिंदू सनातन धर्म में यज्ञ का एक विशेष आयोजन किया जाता है, जिसमें कि सूर्य मंत्रों के द्वारा, जो कि सूर्य का विशेष बीज बीज मंत्र है ओम ह्रीं घृणी सूर्य आदित्य श्रीं, जिसकी कि हमने विशेष आहुतियाँ आज डाली थी। इसमें हमने प्रकृति की शक्ति भुवनेश्वरी बीज मंत्र ह्रीं और श्रीं कमला बीज दोनों के साथ संपुटित करके इसका हमने आज यज्ञ अनुष्ठान करवाया था, ताकि सूर्य नारायण की प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से पूर्ण कृपा हमें मिल सके। और सबसे महत्वपूर्ण बात है कि सूर्य को तो जो जन सामान्य है, जानने वाले श्रद्धालु हैं, रोज़ ही अर्घ्य देते हैं, लेकिन आज के दिन सूर्य सप्तमी के दिन जो सूर्य नारायण की उपासना और पूजा करते हैं, उनके समस्त पाप क्षय हो जाते हैं। उन्हें सूर्य नारायण की विशेष कृपा महसूस होती है और आरोग्य प्राप्ति के लिए, लक्ष्मी प्राप्ति के लिए, जीवन में यश कीर्ति प्राप्ति के लिए व्यक्ति को सूर्य नारायण की साधना अवश्य ही करनी चाहिए। और जैसे जैसे हमारी साधना आगे बढ़ती है तो वैसे वैसे इसका फल दिखता है। ठीक इसी प्रकार जैसे एक छोटे बच्चे की हम परवरिश करते हैं और वो बढ़ता है, बढ़ने के बाद जब वो युवा होता है और हमें युवा अवस्था में अपना प्रभाव देता है, ठीक उसी प्रकार सूर्य उदित होता है। उदित होने के बाद जब वो शिखर पर आता है, शिखर पर आने के बाद अस्त हो जाता है, तो उगते सूर्य की हम पूजा करते हैं और केवल इसलिए हम पूजा करते हैं कि सूर्य के अस्त प्रभाव से भी हम बचे रहें और जो उसका उदित प्रभाव है और शिखर वाला प्रभाव हमारे जीवन में सदा सदा के लिए बना रहे, ताकि हमें यश, कीर्ति, आरोग्य, ऐश्वर्य और वो सारी चीज़ें जो हम चाहते हैं वो प्राप्त होती रहें। देखिए, जो सुबह का सूर्य है वो तो एक जनमानस में पूजनीय है ही, लेकिन जो हमारा पूर्वांचल वाला भाग है वहाँ पर अस्त होते हुए सूर्य को अर्घ देने की परंपरा है। वहाँ पर सूर्य चाहे कुछ भी हो, शक्ति का केंद्र था, है और रहेगा। और इसीलिए वो लोग उगते सूर्य को सॉरी, डूबते सूर्य को जो अर्घ देते हैं, उसके पीछे कारण यही है कि हे सूर्य नारायण, आप चाहे उदित हों अथवा अस्त अवस्था में हो, आपकी कृपा हम पर, हमारे परिवार पर हमेशा बनी रहे। दूसरी बात, सूर्य जन्म कुंडली के हिसाब से, ज्योतिष के हिसाब से पितृकारक ग्रह माना गया है, आत्मकारक ग्रह माना गया है। जिसका सूर्य अच्छा होता है वो पितृदोष समेत कई दोषों से तो मुक्त रहता ही है, साथ ही जीवन में उच्च शिखर को वो प्राप्त करता है। इसीलिए जो उगते सूर्य के साथ अस्त होते हुए सूर्य को अर्घ देने की जो परंपरा है पूर्वांचल में, वो इसीलिए की गई है।